आप देख रहे हैं Kmassnews, हर समय आपके साथ।
आजमगढ़ निजामाबाद कस्बे में सरकारी शराब की दुकान को हटवाने के लेकर मोहल्ले के सैकड़ों लोग इकट्ठा होकर निजामाबाद तहसील पर नायब तहसीलदार अभिषेक सिंह व निजामाबाद थाना प्रभारी सच्चिदानंद यादव को ज्ञापन दिया और देसी शराब की दुकान को हटवाने की मांग की। वहीं पर उपस्थित लोगों का कहना है कि सरकार चाहे रोज क्यों न नए नियम बना ले, लेकिन हकीकत है कि स्थानीय प्रशासन की मिली भगत के चलते इन नियमों को न मानने वाले धड़ल्ले से कर रहे हैं अपना काम। निजामाबाद नगर के ऊंचवा मोहल्ले के पास चल रहे देशी शराब की दुकान के विरोध में मोहल्ले वासी इकट्ठा होकर शराब खाने के सामने जमकर नारेबाजी किए। मोहल्ले के लोगों का कहना है कि जहां सरकार स्कूलों से 200 मीटर दूर शराब खाना खोलने को कहती है, वहीं निजामाबाद में लगभग सभी शराब की दुकान स्कूल व धार्मिक स्थलों से बम मुश्किल 50 मीटर भी दूर नहीं होंगे। नगर के अंदर आबादी के बीच चल रहा ये शराब खाना भी स्कूल के 50 मीटर के अंदर ही है, साथ ही बगल में इमामबाड़ा है तथा शिव मंदिर है। शराब की दुकान के रास्ते से स्कूल जाने वाले छात्र छात्राएं आते जाते हैं। शराब खाने का आलम यह है कि लोग शराब लेने के बाद जहां शराब खाने के बरामदे और कमरों में तो बैठकर पीते ही हैं, वहीं शाम ढलते ही लोग शराबों को लेकर ग्रुप बनाकर मोहल्ले के घरों के चबूतरों पर भी बैठ जाते हैं, जिन्हें कोई भी मना नहीं कर पाता। मना करने का मतलब है कि आए दिन मारपीट करने पर उतारू हो जाते हैं। इस संबंध में नायब तहसीलदार अभिषेक सिंह से बात करने पर उन्होंने बताया कि लिखित तहरीर मिली है, जांच कर उचित कार्रवाई की जाएगी।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम राम नारायण प्रजापति।
किस लिए आप थाने पर आए?
थाने पर आए शराब खाना हटाने के लिए।
क्या मामला है शराब खाने को लेकर?
शराब खाने के यहाँ लोग पियक्कड़ बैठते हैं, बड़ा दंगा फसाद करते हैं, माँ बहन की गालियाँ देते हैं, अगल बगल सब घर द्वार हैं सम्मानित।
हम्म। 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 कहाँ है ये शराब?
ये ऊंचवा मोहल्ला में पड़ता है, डाक खाने के पास।
देसी शराब की दुकान है, सरकारी है?
देसी शराब ठेका दुकान।
सरकारी दुकान है?
हाँ,
तो क्या क्या आप लोगों को समस्या हो रही है?
हम लोग को समस्या ये है कि वहाँ से ठेका हट जाए।
हम्म, हट जाए, ठीक।
हम्म, हम्म।
तो क्या नाम है आपका?
राम नारायण प्रजापति, थाना निजामाबाद।
थाना? क्या समस्या लेकर आप थाने पर आए थे?
समस्या कि वहाँ पे बहुत दारू पी कर भकनस होता है, जाम सड़क रहती है, हटाने पे बोलने पे लोग वहाँ पीने पियक्कड़ जो है मार करने लिए ताली हो जाते हैं तैयार।
हम्म। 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 कहाँ है ये ठेका?
एक डाक खाने के पास ठेका है गली में, ऊंचवा मोहल्ला, ऊंचवा ऊंचवा मोहल्ला नाम से है।
क्या मोहल मोहल्ले का? ये फिर से बताइए, क्या नाम है आपका?
मैं मोहम्मद अफसर अली, पूर्व सभासद, नगर पंचायत वार्ड नंबर छः।
क्या समस्या थी आप थाने पे आए?
समस्या ये थी कि आज एक एप्लीकेशन लेके हम लोग थाना निजामाबाद को अवगत कराने के लिए आए हैं कि हम लोग के कस्बे में ऊंचवा मोहल्ले में एक देसी शराब की दुकान है जो कि कई वर्षों से चल रही है, लेकिन ठीक है, जब आबादी नहीं थी तो उस समय चल रही थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज इतनी घनी आबादी हो गई है कि अगल-बगल कम से कम पाँच सात स्कूल के बच्चे बच्चियाँ उस रोड से होके जाते हैं।
हम्म। हम्म।
बगल में वहीं सौ मीटर पे इमामबाड़ा भी है, वहीं पाँच सौ मीटर की दूरी पे मंदिर भी है जिससे आने जाने में लड़कियों को लड़कियाँ स्कूल जाती हैं और बच्चे जाते हैं गाड़ी घोड़ा जाता है तो जिससे बहुत दिक्कत होती है।
हम्म।
तो हम लोग का मानना है कि आज हम लोग एस ओ महोदय से यहाँ मिला गया एप्लीकेशन दिया गया ताकि वो वहाँ से हट जाए ताकि मोहल्ले वाले आराम से रहें।
क्या होती है अभद्रता क्या उससे आप लोगों को परेशानी?
जैसे उसमें ये है ना कि अब लोग बाहर पीते हैं जैसे सिर्फ बेचने का अधिकार है बाहर बैठाल के पिलाने का अधिकार नहीं है। तो वो बाहर बैठ के जब पीते हैं तो जब पी लेते हैं तो वो अपने में नहीं रहते। जब अपने में नहीं रहते तो वो अपशब्द का प्रयोग करते हैं गाली गलौज देते हैं गाड़ी इधर उधर खड़ी कर देते हैं जिससे आने जाने में दिक्कत होती है। तो हम लोग थाना अध्यक्ष महोदय से अब निवेदन किया गया कि इसको आश्वासन मिला है कि हम पूरा सहयोग आपका करेंगे।
क्या आश्वासन मिला? अच्छा एसडीएम साहब को भी आप लोग अवगत कराए?
जी एसडीएम साहब को भी अवगत कराया है, एप्लीकेशन दिया है, उन्होंने भी कहा है हम आप लोगों के साथ हैं और इस पे कार्रवाई की जाएगी।